क्या मिला तुझे ऐसा करके पुलिस की गिरफ्ट में आये आरोपी को थपड जड़कर इस महिला ने जो सवाल पूछा उसका जवाब सिर्फ उसे ही नहीं हर इंदौर वासी को चाहिए हर उस शक्स को चाहिए जो इंदौर अगनी कांड की तस्वीरे देख कर देहल उठा था आखिर कौन है ये शक्स और उसे थपड रसीद करने वाली ये महिला कौन है आई आपको बताएं पूरी कहानी दरसल इंदौर में पिशले दिनों एक घर में आग लग गई थी घनी बसाहट वाली स्वन बाक कॉलोनी की एक तीन मंजिला इमारत में भयंकर आग लगी थी आग की भयावाहता का अंदाजा इस बात से लगा लीजिये कि इसमें एक दमपत्ती समेथ साथ लोग जिन्दा जल कर मारे गए थे शुरवाती तोर पर ऐसा लग रहा था कि आग लगने की बजह शौट सर्किट है लोग इसे हाथ सही समझ कर चल रहे थे लेकिन पुलिस ने जब मामले की जाच शुरू की और आसपास के सीसी टीवी फुटेच खंगाले तो इस अगनिकांड का पूरा सच सामने आ गया पुलिस की जाच में पता चला कि आग लगना कोई हाथ सा नहीं था बलकि ये तो एक साजिश थी आग इसी शक्स ने लगाई थी जिसका नाम है संजय और शुभम दिक्षित शुभम ने इमारत के नीचे बेस्मेंट में खड़ी एक स्कूटी में आग लगाई थी जिसने देखते ही देखते भीशन रूप ले लिया और पूरी इमारत को अपनी ज़द में ले लिया इसमें साथ लोग जिन्दा जलकर राक हो गए पर सवाल ये है कि आखिर शुभम ने ऐसा किया क्यों? दरसल मूलतह जहांसी का रहने वाला संजय और शुभम दीक्षित इसी मकान में छे महिने पहले किराय पर रहा करता था इसी अमारत में रहने वाली एक लड़की से संजय का प्रेम प्रसंग चल रहा था लेकिन कुछ दिनों से उनके बीच अनबन चल रही थी घटना वाली रात दोनों के बीच किसी बात को लेकर जगड़ा हो गया बताया जा रहा है कि जगड़े की बज़ः शादी से इंकार करने और कुछ पैसों का लेंदेन भी था लड़की को सबक सिखाने के चक्कर में शुभम ने उसकी स्कूटी में आग लगा दी आग ने विकराल रूप धारण कर लिया और इमारत में सो रहे साथ लोगों की जान ले ली हलाकि लड़की इस हाथसे में जिन्दा बच गई CCTV फुटेज में आरोपी की करतूत कैर हो गई वरना शायर इस घटना का पूरा सच कभी सामने नहीं आ पाता पुलिस ने जब आरोपी को गिरफतार किया तो लड़की की बेहन कोट में पेशी के दौरान उसे थपड़ मारने पहुँच गई पुलिस ने बताया कि एक पुराने केस में शुभम पहले भी जेल जा चुका है एक सिर्फिरे आश्रिक की इस करतूत ने पूरे शहर को सन्द कर दिया है एन्बिटी ओनलाइन की रिपोर्ट झाल झाल